हेलो एवरीवन, तो एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल JRM Education Hub पर। तो बच्चों आज हम आपके लिए एक बहुत लेटेस्ट अपडेट लेकर आए हैं और ये अपडेट है आपकी सीबीएसई की date sheet रिलेटेड। जी हाँ, तो आज आपके लिए एक बहुत अच्छी अपडेट है, तो सभी लोग वीडियो के लास्ट तक जरूर देखिएगा। आपके लिए date sheet से रिलेटेड इतनी अच्छी इंपॉर्टेंट न्यूज़ देने वाले हैं और आपको ये बताने वाले हैं कि आखिर आपके एग्जाम कब से शुरू होने वाले हैं और कब आपके एग्जाम खत्म हो गए। चलिए शुरुआत करने से पहले सभी लोग वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर देंगे और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देंगे ताकि जितनी भी हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन है और जितनी भी लेटेस्ट अपडेट है सीबीएसई रिलेटेड या फिर जो बोर्ड्स एग्जाम से रिलेटेड है वो आप तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहे। चलिए शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि आप लोगों ने देख लिया हो, थंबनेल भी देख लिया होगा और मैं आपको दिखा देता हूँ, हमने लिखा है सीबीएसई लेटेस्ट अपडेट। जी हाँ, सीबीएसई ने एक अपडेट दी है और वो अपडेट ये है कि उन्होंने ये बताया है कि उनकी जो date sheet release होगी ना, क्या होगी, उनकी जो date sheet release होगी वो रिलीज होने वाली है आपकी फिफ्टींथ दिसंबर के बाद। जी हाँ, आफ्टर कब, आफ्टर फिफ्टींथ दिसंबर। ठीक है, ये चीज तो आपके लिए ये है कि चलो ये तो नॉर्मली चीज है। ठीक है, ये 2023 और 2024 का आपकी date sheet है। ठीक है, चलिए तो बात करते हैं कि ये आपकी date sheet अब कब से कब तक आएगी। तो मैं आपको बताऊं, क्योंकि लास्ट ईयर जो date sheet आई थी ना बेटा 2022 और 23 के सेशन में जो आपकी date sheet आई थी वो आई थी 29 दिसंबर को। कब आई थी बेटा? 29 दिसंबर को। इस बार के जो चांसेस है वो ये हैं कि फिफ्टींथ दिसंबर टू थर्टीथ दिसंबर तक आपकी date sheet आ सकती है। ठीक, ये तो आपकी date sheet से रिलेटेड बात होगी। तो इनके बीच ही मे बी ये पॉसिबल है कि 15 से 30 के बीच आपकी date sheet आएगी। हो सकता है 20 के बाद भी आए, या हो सकता है 25 से पहले आ जाए, हो सकता है 15, 16, 15 टू 20 में ही आ जाए, बट 15 के बाद ही आएगी, ये क्लियर है। ठीक है, तो थर्ड वीक या फोर्थ वीक में आपकी या लास्ट वीक में आपकी date sheet आने वाली है। ठीक है, अब बात करते हैं कि आपके एग्जाम जो होंगे वो कब होंगे। Date sheet में बच्चों क्या चाहिए, चाहिएगा ना date sheet, एग्जाम आखिर कब होंगे। ठीक है, चलिए तो आपको मैं बता दूं एक क्राइटेरिया होता है सीबीएसई का। ठीक है, क्या होता है, एक क्राइटेरिया होता है। तो उस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग क्या है कि सीबीएसई के जो एग्जाम्स स्टार्ट होते हैं ना, मोस्टली जो हर साल देखे गए हैं, ठीक है, जो आपके जो मेन जो एग्जाम होंगे, आपके बोर्ड से जो एग्जाम होंगे टेंथ और ट्वेल्थ के, उनके ये देखा गया है कि उनके जो एग्जाम स्टार्ट होते हैं वो मोस्टली date sheet रहेगी आपकी फिफ्टींथ फेब से। कब से बेटा? फिफ्टींथ फेब से आपके एग्जाम क्या होंगे, एग्जाम्स क्या होंगे, स्टार्ट होंगे। क्या होंगे बेटा, स्टार्ट होंगे, इनकी शुरुआत होगी, ये बिगिनिंग होगी, ठीक है। क्या होगी, बिगिनिंग होगी। तो ये आपकी बिगिनिंग होने वाली है कब से, ये होने वाली है आपकी फिफ्टींथ फेब से, फिफ्टींथ फेब 2024 से आपकी ये शुरू हो जाएंगे एग्जाम, ठीक है। अब बात करते हैं कि एग्जाम आखिर कौन से मेन सब्जेक्ट्स कब होंगे। तो बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर सिलेबस ज़्यादा है, फिफ्टींथ फेब से तो बहुत जल्दी हो रहा है। तो मैं आपको बता दूं बच्चा लोग कि जो आपके फिफ्टींथ फेब से जो एग्जाम होंगे ना, फिफ्टींथ फेब कब से, फिफ्टींथ फेब, फिफ्टींथ फेब से लेके कब तक, इससे लेके आपके जो फर्स्ट मार्च तक, कब तक, कब तक, फिफ्टींथ फेब से लेके फर्स्ट मार्च तक जो आपके एग्जाम होते हैं वो आपके होते हैं कौन से, वो होंगे आपके जो लैंग्वेज एग्जाम है, जो मेन एग्जाम्स नहीं है। कौन से हैं, जो मेन नहीं है, या फिर ऑप्शनल होंगे, ऑप्शनल होंगे, ऑप्शनल जो एग्जाम होते हैं, या फिर आपके जो लैंग्वेज पेपर होते हैं वो होंगे, ठीक है। कौन से होंगे, लैंग्वेज पेपर या फिर जो सिंग, जो क्या कहते हैं डांस वगैरह होते हैं, म्यूजिक वगैरह, ये सारे पेपर होते हैं ना, ये सारे आपके फिफ्टींथ से लेके और फर्स्ट मार्च तक होने वाले, fifteenth Feb to first March. लेकिन अगर बात करें आपके मेन एग्जाम, तो याद रखना बेटा मोस्टली ये प्रोबेबिलिटी हो सकता है कि आपका लास्ट फेब में, लास्ट फेब में कोई एक आध मेन सब्जेक्ट का एग्जाम करवा दिया जाए, एक आध कंडक्ट हो सकता है, ठीक है, आपकी डेट शीट में आ सकता है। बट जो आपके ये दोनों क्लासेस के लिए, क्लास टेंथ के लिए भी और क्लास ट्वेल्थ के लिए, क्योंकि इनकी दोनों की जो डेट शीट आती है ना वो एक साथ आती है, उनका जो एग्जाम की जो डेट शीट, जो डेट होंगी वो भी लगभग सेम होती हैं। आगे मतलब बीच बीच में चलते हैं, जिस दिन टेंथ का होता है उस दिन ट्वेल्थ का नहीं होता, जिस दिन ट्वेल्थ का होता है उस दिन टेंथ का नहीं होता, इस टाइप के आपके एग्जाम चलते हैं, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं fifteenth Feb to first March, तो आपके जो ऑप्शनल एग्जाम या फिर लैंग्वेज पेपर है वो होंगे। बात करें अगर किसकी, अगर बात करें जो आपके मेन सब्जेक्ट्स हैं, कौन से बेटा, जो आपके मेन सब्जेक्ट्स हैं, क्लास ट्वेल्थ वाले, पीसीएम वाले हैं, पीसीबी वाले, जो आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायो, ये जो मेन सब्जेक्ट है ना, कॉमर्स वाले जो मेन सब्जेक्ट्स हैं, अकाउंट्स, बीएसटी, इकोनॉमिक्स, ये जो होंगे वो आपके कब होंगे, मेन सब्जेक्ट्स के जो एग्जाम होने वाले हैं ना, किसके, मेन सब्जेक्ट्स के, वो आपके कब होंगे, आफ्टर फर्स्ट मार्च, फर्स्ट मार्च के बाद ही होंगे। तो आपको तो ये सोचो कि आपको फेब तक का टाइम मिला हुआ है, पूरे फेब तक का टाइम मिला हुआ है मेन एग्जाम्स के लिए, क्योंकि आपके जो मेंस एग्जाम होंगे, मेन का जो मेन सब्जेक्ट्स के जो एग्जाम होंगे वो मोस्टली प्रोबेबिलिटी ये है कि आपके एग्जाम किसमें होंगे, वो मार्च में होंगे, ठीक है। क्योंकि फेब में जो है बहुत कम प्रोबेबिलिटी होती है कि आपके एग्जाम मेन एग्जाम करवा दें, मेन सब्जेक्ट से एग्जाम करवा दिए जाएं, क्योंकि ये चांसेस रहते हैं कि जो मेन सब्जेक्ट के एग्जाम्स होंगे वो आपके मार्च में करवाए जाएं, ठीक है। हाँ, सीबीएसई ये वाला एग्जाम फिफ्टींथ फेब से स्टार्ट इसलिए कर देती है क्योंकि जो कुछ ऑप्शनल और जो लैंग्वेज पेपर होते हैं ना, उनको अगर कंडक्ट करा लीजिए ताकि एग्जाम जल्दी से जल्दी फिनिश हो सके। क्योंकि सीबीएसई का एक क्राइटेरिया होता है कि आपका सिलेबस जो है ना, देखो वो सोचती क्या है सीबीएसई वाले, सीबीएसई वाले ये सोचते हैं कि आपका जो सिलेबस है ना, क्या बच्चे लोग, जो आपका सिलेबस है ना वो बच्चे लगभग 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 सितंबर अक्टूबर तक तो कंप्लीट कर ही लेते हैं। लगभग अक्टूबर तक उनका क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अक्टूबर तक फर्स्ट वीक या फिफ्टींथ अक्टूबर तक हो जाता है ये, अक्टूबर फिफ्टीन तक आपका क्या हो जाता है, ये ये लगभग हो जाता है बच्चों का कंप्लीट सिलेबस, ठीक है। तो फिर रिवीजन कर लेते हैं, बच्चा कितने टाइम ले लेगा रिवीजन के लिए, फिफ्टीन फेब तक हुआ, मैंने कहा कि डेढ़ महीना ले लिया बच्चे ने रिवीजन करने के लिए, तो पंद्रह दिन तो ये मिल गए अक्टूबर के, और नवंबर के पूरे दिन मिल गए, ठीक है। तो अक्टूबर टू नवंबर, क्या बेटा, अक्टूबर फिफ्टीन से लेके कब तक, पूरा नवंबर, ठीक है, फुल नवंबर मिल जाता है, टोटल नवंबर, तो डेढ़ महीने ये मिल जाता है बच्चे को, वन एंड हाफ मंथ्स मिल जाता है। अब बात करो, इसीलिए इसीलिए सीबीएसई के जो बोर्ड्स के एग्जाम होते हैं ना, उनके प्री बोर्ड्स, किसके बेटा, जो प्री बोर्ड होते हैं ना, कौन होते हैं, प्री बोर्ड एग्जाम जो आपके स्कूल में कंडक्ट कराए जाते हैं, स्कूल अपनी तरफ से लेते हैं ताकि बच्चे की प्रिपरेशन कैसी है देखा जाए। तो जो प्री बोर्ड एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं वो आपके इसलिए दिसंबर में होते हैं, दिसंबर के फर्स्ट वीक में या सेकेंड वीक में आपके स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है, इसीलिए कंडक्ट कराए जाते हैं। उन्हें पता होता है कि जब सिलेबस अक्टूबर में हो गया है, डेढ़ महीना बच्चा रिवाइज कर चुका है, तो लगभग बच्चे का सिलेबस बोर्ड्स के लिए तैयार हो चुका है, तो वो प्री बोर्ड ले लेते हैं दिसंबर में। फर्स्ट प्री बोर्ड ले लेते हैं दिसंबर में, कौन सा लेते हैं, फर्स्ट प्री बोर्ड, ठीक है। अब बात करें किसकी कि अगर सेकंड प्री बोर्ड कब लेते हैं, वो सेकंड प्री बोर्ड फिर उन्हें बच्चों को लगभग पंद्रह दिन का टाइम है, क्योंकि प्री बोर्ड लगभग पंद्रह दिन में खत्म हो जाते हैं, ठीक है, दस दिन में हो जाते हैं, तो लगभग बच्चे को पंद्रह से बीस दिन मिल जाते हैं सेकंड प्री बोर्ड के लिए, ठीक है। तो सेकंड प्री बोर्ड की बात करें तो सेकंड प्री बोर्ड कब होंगे आपके, वो जैन में होते हैं, लगभग जैन के फर्स्ट वीक में आपसे ले लिए जाते हैं, फिफ्टींथ वीक, ठीक है। तो फिफ्टीन डेज में आपके लगभग यही फिनिश हो जाते हैं। तो जैन फिफ्टीन से पहले पहले, बिफोर बिफोर जैन फिफ्टीन से मतलब फर्स्ट जैन टू या फिर कह सकते हो न्यू ईयर टू फिफ्टींथ जैन तक आपके ये कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये आपके हो गए क्या, सेकंड प्री बोर्ड हो जाते हैं। फिर जब एक बार बताओ, जब फिफ्टींथ जैन तक ही हो गया तो बच्चा अब जब सोचो दो बार रिवाइज कर चुका है, ठीक है। कुछ कुछ स्कूल तो ना, कुछ स्कूल ऐसे होते हैं जो तीन तीन प्री बोर्ड ले लेते हैं, ठीक है। वो एक तो जैन के फर्स्ट वीक में ले लेंगे और जैन के लास्ट वीक में ले लेंगे एक प्री बोर्ड, तो और फिर वो पंद्रह बीस दिन जो स्कूल का छुट्टी पड़ जाती है, फिर फेब के फर्स्ट वीक में ही क्या कर देते हैं, बच्चों का फेयरवेल करवा के उन्हें विदा कर देते हैं, ठीक है। तो लगभग इसीलिए ये पंद्रह बीस दिन का फिर टाइम मिल जाता है आपको रिवीजन के लिए, तीन चार बार रिवीजन हो जाता है, सोचो आपका ट्वेंटी डेज फिर आपको रिवीजन मिल दे मिल जाता है टाइम आया ना, revision before exam, before boards exam. तो बोर्ड्स के जो मेन एग्जाम होते हैं उनके लिए आपको इतना टाइम मिल जाता है। तो देखो इस तरीके इस तरीके से क्या होती है उनकी स्ट्रेटजी होती है सीबीएसई की। तो वही मैं आपको बताने वाला हूँ, वही मैंने आपको बताया है क्या कि जो आपके जो एग्जाम होंगे वो फिफ्टींथ फेब से लगभग लगभग लास्ट मार्च तक जाते हैं, ठीक है। लगभग एक या डेढ़ महीने लग जाता है, वन एंड हाफ मंथ्स आपको एग्जाम में लग जाता है। तो आपके जो एग्जाम होंगे वो कब से कब तक होंगे, फिफ्टींथ फेब टू, कब से कब तक, फिफ्टींथ फेब टू लगभग मार्च के लास्ट तक, ठीक है, लास्ट मार्च तक या एंड ऑफ मार्च तक, ठीक है। तो पूरे लगभग वन एंड हाफ मंथ्स आपके एग्जाम चलते हैं। तो आपका एक क्राइटेरिया रहने वाला है, तो मैंने आपको datesheet बता, बता दी है कब, कि 15 से लेके फिफ्टींथ दिसंबर से टू आपके थ-, थर्टीथ डेक तक आपके क्या आने वाले हैं, ये datesheet आने वाली है। लास्ट ईयर मैंने बता दिया ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर को datesheet रिलीज की गई थी, twenty twenty, twenty two, twenty three का जो सेशन था पिछली बार आपका, इस बार आपके कम से कम 15 से लेके 30 दिसंबर के बीच ये भी संभावना है, ठीक है। इसके बीच कभी भी आपकी datesheet आ सकती है। तो जिन बच्चों को datesheet की पड़ी हुई है तो वो मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से, बाकी datesheet तो आ ही जाएगी बेटा, ठीक है। मेन जो मुद्दा है वो आपका ये है कि आप सिलेबस जल्दी कवर कीजिए और रिवीजन इस तरीके से कीजिए कि आपके प्री बोर्ड्स अच्छे हो जाएं। और प्री बोर्ड्स एक बार बच्चा प्री बोर्ड दे देगा ना दिसंबर में, और दिसंबर के लास्ट वीक में जब datesheet आएगी तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाता है उसका। जब कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा तो उसका अच्छा बोर्ड्स में अच्छा एक तरीके से अच्छा स्कोर करेगा, ठीक है, अच्छी परफॉर्मेंस देगा वो बोर्ड्स में। तो जब अच्छा हो जाएगा तो ऑब्वियसली बात है रिजल्ट अच्छा बनेगा, ठीक है। चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना। और अगर मेरा जितना भी मैंने समझाया है अगर समझ में आ गया तो कमेंट करके जरूर बताइए कि हाँ सर समझ आ गया। फिर आपकी datesheet देखना एक्यूरेट इसी डेट पे आएगी और जो आपकी datesheet होगी वो भी इसी अकॉर्डिंग बनाई जाएगी, मैंने बताया, ठीक है। चलिए, सारा सिलेबस बता दिया आपको, किस तरीके से आपको रिवाइज करना है, किस तरीके से आपके प्री बोर्ड्स होने वाले हैं, किस तरीके से फर्स्ट सेकंड थर्ड, और उसके प्री बोर्ड्स के बाद भी आपको कितना टाइम मिलने वाला है, ठीक है, वो सारा टाइम मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आप रिवाइज करेंगे, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बेटा आप सभी को। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ना, जिन्होंने वेल, क्या कहते हैं, जिन दोस्तों तक पहुंचानी है ना वीडियो उन तक जरूर पहुंचाइएगा, तो शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बेटा आप सभी को। हाँ, और datesheet से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपना सिलेबस कवर कीजिए और रिवाइज कीजिए, कवर तो हो ही गया लगभग, रिवाइज कीजिए, चलिए ठीक है। थैंक यू सो मच आप सभी को।